Hello friends. तो आज मैं फिर्स्ट वीडियो बहा रहा हूँ Physics part one पे जो मारा first chapter है Rotational Energies इस Rotational Energies में ऐसे बहुत सरे concept है जिसमें हम derivation पढ़ने बादे तुम्हें derivation पाने के लिए है कि जो diagram में resolution होता है कि अलेलग component के ऐसे दिखाते है वो रिसॉल करने के लिए किस method का स्वाल होता है, वो कैसे होता है first of all तो बच्चों के यह नहीं पता होता है कि clockwise direction क्या होता है, anti-clockwise क्या होता है sir friction क्या होता है, sir motion कैसे होता है वो उनको पता नहीं होता है, तो मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले तुम्हें वो छोटवटी बाते, बड़ क्लियर करते है जब तुम्हें वो क्लियर हो जाएगा तब जाके आगे अगर मैं derivation कर रहा हूँ कि sir आप यह block-wise क्यू ले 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 हो, anti-clockwise क्यू friction connection, ऐसे ही क्यू लिया आपका तो वो सारी बाते मैं तुम्हें यहाँ पर clear कर रहा हूँ तो अगले lecture में मैं तुम्हें derivation पढ़ा हूँ फर्स जो छोटवटी बाते हैं, यह rotation dynamics में जोबी derivation में use होने वाला है, मैं पहले तुम्हें वो बताता हूँ अच्छे से तो पहला है motion, यह motion के सब, motion किस सब्सक्राइब है, इस chapter हम पढ़ा है, chapter का नाम देखो, नाम में ही चुपा है, rotational, rotation का मतब सीधा तो नहीं होगा, पहली बार, rotation मतब बहु भी चीज, rotate हो रही है मतब तुम्हेरे नचल में आना चीज, जिस अर्थ पे रहे तो भी घूमता है, और आम इतना गौर नहीं करते हैं, उसके बाद, fan, सबसे पहले fan, कि हर आज गर्मी का सीजन है सबको पता होगा, लाग जाने के बाद, कि fan तो जरूरी है, fan गूमता है, fan casing होगता है, वह हो गया, तुम्हारे घर के लिए घड़ी होगी, या फिर तुम कहीं स्टेशन में जाओ, जो बच्चे, स्टेशन में वहाँ पर एक बड़ा सा गड़ी लगा होगता है, उसमें काटे होगता है, वह क्लॉप में तुम उस काटे को लेखो, कैसे गुमता है, उसका डिरेक्शन क्या है, मैं तुम्हें कह रहाँ कि आज तुम्हें घर पे देखना है, क्यों गुमता कैसे है, एक्चुली अब खुद जज नहीं करते हूँ कैसे है, is a clockwise and anticlockwise and बहुत सारे बच्चों को यहजी कुला होता है, कि clockwise होता है, or anticlockwise what होता है, कि कि उसके बातों ढॉप riskzone , कि friction सरद क्या होता, friction का direction कैसे decideट करते हैं बहुत मैं बता हूँ। सबस्टे मेरे बात पुरत ते morning, the rotation motion ना मत् any multiply होता है कि कोई भी object जो गोल गुम रहा हूँ एक्सांपल ऐसे ले सकते हैं या फिर वो ऐसे भी गुम सकते हैं इसको अंगे दे रोटेक्ष्ट दे देखो एक फार मैंने ऐसे गुमाया है मैंने हातों का डिरेक्ष्टन देखो कैसे है यह हो गया अब दुसारा जो कैसे गुमार हो दोलोग सेमन दो ही था पर दोनों रोकेड हुए, गोल सरकरपनाये आ तो, डिफरेंस क्या लूए एक मैं ऐसे गुमाह रहा मतब यह डारेक्ष्टन रुमाहा था और एक मैं उस डारेक्ष्टन में गुमाहा था यह ऐसे गुम रहाँ था, और वो ऐसे गुम रहाँ था तो यह दोनों डारेक्श रोटेशन के बरट इसमें एक clockwise हो तो clockwise कहा हो मैंटी लुट क्लॉट का मतलब होता है गडिए अगड़ी का काड़ था, तुम्हें देहां कि गड़ी का काड़ जो होता है वो ऐसे गूंता है कहा है मुझा था-था में भूता था जो जो जुशन रुद्षे थेले से बड़े आधू वो नहीं ये सब पता है पर जो नए बच्चे आने बादे तो उसालीज उनको ना पता है इसे मैं बस चोटीड हैं उंके सामने बता रहा हूं अब ये ऐसे ग्लाव गुम चाह तो ऐसे बताओ इसको मैं A बोलता हूँ इसको B बूलता हूँ ये ऐसे घटी का गाट ऐसे होता अब मुझे बता ये डेक्साहो बहाँ आदा कि B में किसमें B मैं? इस की जैसा हुम रहा है इसका मदने गडी ऐसा गुम रहा इसका बाद यह clockwise ही और यह घड़ी की अपोचिट खुंप रहा तो यह क्या है? anticlockwise. तो B वाला क्या होए मेरा? clockwise. और A वाला क्या होए मेरा? A anticlockwise. यह उते तुम्हारे direction तो direction की बात पर रहे देश में ठीक था clockwise रहे था anticlockwise तो clockwise clockwise. अब सर, clockwise और anticlockwise हमें कौनसी वाल्यू लेते हैं? लस की माइस. वह देखें. यह से यह axis है, x-axis और y-axis. हमेशा angle यह जो x है इसी से बनता है और यह positive x-axis यहाँ पर positive होता है यह इसे हम स्टार्ट के रहे हैं. अब मुझे 30 degree मैं है, 30 degree मैं नीचे नहीं जाओ, नीचे यह axis जाएगा और उपर यह axis जाएगा. यह clockwise होगा और यह anticlockwise होगा. कि clockwise हमें का रहेगा? Negative value और anticlockwise देखा हमें positive value. यह मेरा plus today भी यहाँ आपा रहेगा. इसलिए, तो clockwise always gives negative value, anticlockwise gives positive value. तो clockwise का देखा माइनस, anticlockwise देखा plus. अब बात आती है friction की. बात आती है friction की. Friction क्या होगा? बस इतना यहाद है कि friction जो होता है, वो कोई भी motion को क्या करता है? आपोस करता है, कहरता है आपोस. For example, तुमारे सामने अगर मेरे सामने फुटबॉल बड़ा है, मैंने उसको पहर से kick मारा, क्या लगता है? वो फुटबॉल यहाँ से देली तक जाएगा? नहीं, वो ग्राउंड पे जजादे जादे कहई न कहई रुख जादेँ, बस ग्राउंड का सिर्फेस है और जो फुटबॉल है पई काहिका है, वो पहले जब महारा था, रुख जाएगा थिरे दित्स कर्कूर कर ine दिल हो, ग्रोफ किया जुपोर्ज क्या और ही होता है तुपाराeled friction अभी होता है friction Friction का direction हमेशा ha motion की कह और भी देखा? opposite क्या रेगा opposite बस कितना ही आ लेको लेको तो यह motion, friction और यह direction इसके अगले lecture में तुम्हें मैं derivation पढ़ाहूंगा जिसमें आंड GPA T E Twice करने मारे तो यह सारे चीज़े मापे यूस हो